सोमवार को उदयपुर केबल ऑपरेटर एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपते हुए बताया है कि अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड द्वारा केबल ऑपरेटरों के लिए एक आदेश निकाला गया है, जो कि पूरी तरह से असंवैधानिक है। केबल ऑपरेटर एसोसिएशन के अध्यक्ष मोहनलाल आदिवाल ने बताया है कि भारत सरकार के राज्य पत्र एवं भारतीय तार अधिनियम के अंतर्गत नियम बनाए गए हैं, जिसके अनुसार केबल ऑपरेटर द्वारा बिजली विभाग के पोलों पर केबल की लाइन डालने पर प्रति किलोमीटर के हिसाब से एक हजार रुपए का नियम है। परंतु अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड द्वारा 21 तारीख को एक आदेश पारित कर सभी केबल ऑपरेटर से अधिक राशि वसूल करने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के कर्मचारियों द्वारा गैरकानूनी तरीके से बिजली के पोल पर लगे तारों को काटा जा रहा है, जिससे आमजन के साथ गैर सरकारी और सरकारी कार्य प्रभावित हो रहे हैं। केबल कटने की वजह से नेटवर्किंग का कार्य भी बाधित हो रहा है। इसी आदेश के खिलाफ केबल ऑपरेटरों ने एकजुट होकर विरोध प्रदर्शन किया एवं जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। जिला कलेक्टर ने सभी केबल ऑपरेटरों को आश्वासन दिया है कि बिजली विभाग के अधिकारियों के साथ मंगलवार को एक बैठक कर समस्या का समाधान करवाया जाएगा।